Hello my dear students, welcome to the class of computer science with Sanjay. Computer science with Sanjay की इस क्लास में आप सभी का वेलकम है। इस सेशन में हम डिस्कस कर रहे हैं input and output in Python programming. Python revision tour को एक्चुअली हम डिस्कस कर रहे हैं जो कि सुमिता अरोरा का चैप्टर नंबर वन है और according to CBSE suggested syllabus class 12 computer science का unit number one computational thinking and programming है, that is actually part two. Overall इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे input मेथड को, प्रिंट मेथड को और प्रिंट के लिए या प्रिंट को किस तरीके से अलग-अलग तरीकों से हम यू नो output को डिस्प्ले करने के लिए यूज कर सकते हैं। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम एक एक करके हमारा डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे how to you know input and output simply in Python coding. देखिए, जब आप input करने की बात करते हैं Python में तो इसके लिए जो बिल्ट इन फंक्शन हम यूज करते हैं हमारे Python में, दैट इज कॉल्ड input. देखिए, जब मैं बात कर रहा हूं बिल्ट इन फंक्शन की, इसका मतलब ये है कि इसके लिए आपको किसी भी लाइब्रेरी को इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती है। आप डायरेक्टली input फंक्शन को या इस मेथड को इस्तेमाल कर सकते हैं यूजर से input करवाने के लिए। दूसरा जो फंक्शन हम इस्तेमाल करते हैं वो output के लिए प्रिंट मेथड का हम इस्तेमाल करते हैं और अगेन ये भी एक बिल्ट इन फंक्शन है जो कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ आउटपुट्स को डिस्प्ले करने के लिए, ऑब्वियसली output जब आप करते हैं तो output डिवाइसेस का आप इस्तेमाल करेंगे। उदाहरण के लिए जैसे कि ऑब्वियसली मॉनिटर की हम बात करें तो output डिस्प्ले करने के लिए हम प्रिंट मेथड का इस्तेमाल करते हैं। चलिए इन्हें डिटेल में हम समझते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे input in Python की। सो, सबसे पहली बात तो ये कि Python में input बिल्ट इन फंक्शन, जैसे मैंने आपसे पहले भी कहा, input यूजर से अगर आपको करवाना है उसके लिए हम यूज करते हैं। लेकिन इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको हमको जानना जरूरी है। सबसे पहली बात कि input फंक्शन जब भी आप इस्तेमाल करते हैं तो जो ये वैल्यू रिटर्न करता है वो हमेशा एक स्ट्रिंग टाइप की होती है। जैसे कि जब आप लिखते हैं input और आपने यहाँ पे लिखा एंटर ए वैल्यू, इसके बाद में आप जो भी वैल्यू रिटर्न होगी जो आप input करवाएंगे, सिस्टम एक्सेप्ट करेगा input के थ्रू। जब आप उसे किसी वेरिएबल में स्टोर करवाते हैं तो बाय डिफॉल्ट इसका जो नेचर होता है वो हमेशा क्या होता है, स्ट्रिंग होता है। मतलब अगर आप यहाँ पे नंबर 12 भी डालेंगे तो वो ऑटोमेटिकली एक्स में एज एन स्ट्रिंग स्टोर हो जाएगा। और अगर आप 12 के साथ में, अगर वो स्ट्रिंग है जो बाय डिफॉल्ट मैंने आपसे कहा, उसमें अगर आप 4 को ऐड करेंगे so this will simply show you 1 2 4, क्योंकि इसका जो डिफॉल्ट नेचर है वो स्ट्रिंग है। तो यहां पर बात आती है कि अगर आपको कोई हमारे प्रोग्राम में इंटीजर या डेसिमल नंबर को स्टोर करना है तो फिर हम क्या करते हैं, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं इंट मेथड का और फ्लोट मेथड का, इसे हम फ़ंक्शन भी बोल सकते हैं। तो ये इंट फ़ंक्शन और फ्लोट फ़ंक्शन जो भी वैल्यूज़ इनके अंतर्गत पास कराई जाती है, उन्हें या तो इंटीजर में और अगर आप फ्लोट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो फ्लोट में कन्वर्ट कर देती है। अर्थात यदि मैं यहाँ पर लिखता हूँ x इक्वल टू और मैं इस पूरे input फ़ंक्शन को इस इंट मेथड के अंदर अगर इस तरह से लिख दूँ तो यहाँ पर जब अगर कोई वैल्यू आप टाइप करेंगे, चाहे वो 12 हो या कोई भी और नंबर, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट पहले स्ट्रिंग होता था, लेकिन अब क्या होगा, वो इस इंटीजर के द्वारा नंबर में कन्वर्ट होगा और x में जाके ये 12 एज ए नंबर स्टोर हो जाएगा। सो that अगर आपको कोई भी अरिथमेटिक कैलकुलेशंस करनी है फ्यूचर में, तब आप आसानी से इसे कर सकते हैं। तो ओवरऑल जब आप डेटा input करते हैं तो याद रखिए आपको input फ़ंक्शन का इस्तेमाल करना है, लेकिन input को यदि आप इंटीजर के रूप में एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो इंट मेथड का इस्तेमाल करेंगे। और बिल्कुल उसी तरह से यदि आपको रियल नंबर्स के फॉर्म में you know input करना है या डेसिमल नंबर्स के फॉर्म में, तो उसके लिए हम फ्लोट मेथड का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप थियोरेटिकली इसका सिंटेक्स देखें input फ़ंक्शन का, तो आप यहाँ पे आसानी से समझ सकते हैं कि आप पहले वेरिएबल लेते हैं। क्यों? क्योंकि input जो भी वैल्यू आप एक्सेप्ट करेंगे ऑब्वियसली उसको कोई स्पेस चाहिए जहाँ पर आप उसे जाके स्टोर करवाएँ। तो हम वेरिएबल इसीलिए लेते हैं कि हमारा जो भी हम input करें वो इस वेरिएबल में जाके स्टोर हो जाए। इस input फ़ंक्शन के अंदर में यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है प्रॉम्प्ट टू बी डिस्प्लेड, इसका मतलब जब आप इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे तो जो मैसेज आप input करवाने के लिए डिस्प्ले करवाना चाहते हैं उसे आप यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में लिख सकते हैं। मैं इसे Python शेल पे प्रैक्टिकली आपको एग्जीक्यूट करके दिखाता हूँ। इसके लिए मैं सबसे पहले आइडियली ओपन कर लेता हूँ। ज्यादा बेटर होगा कि मैं अपने आइडियली शेल पे स्क्रिप्ट मोड को ओपन कर लूँ। मैंने यहाँ पर स्क्रिप्ट मोड को ओपन कर लिया है, आप देख सकते हैं। मैं इसके इंटरप्रेटर को क्लोज कर देता हूँ। अब जैसे अगर आपको input करना है तो सबसे पहले जैसे मैंने लिया input फ़ंक्शन, अगर आप ऐसा लिख देते हैं और यहाँ पर x इक्वल टू कर दें, मान लीजिए इस प्रोग्राम को हम रन करें, ऑब्वियसली हमें पहले इसे सेव करना होगा, मैं सेव भी कर देता हूँ। इसके बाद में यदि आप इसे रन करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर कर्सर आपके वेट कर रहा है input का, बट हमें आइडिया नहीं लग रहा है, या कोई अननोन यूजर होगा तो उसे समझ में नहीं आएगा कि एग्जैक्टली क्या करना है। हो सकता है वो ये देखे कि प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है, कुछ रिजल्ट यहाँ पे डिस्प्ले हो, बट एक्चुअली यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप 12 टाइप करें तब ये जाके प्रोग्राम क्लोज हो रहा है। इसीलिए यूजर को कैसे पता चलेगा कि हमें क्या input करना है, इसलिए हम यहाँ पर एक मैसेज डाल देते हैं, एंटर ए नंबर।
सो, मैंने यहाँ पे डाल दिया एंटर ए नंबर। अब अगर आप इसे सेव कर दें और रन करें, तब आप नोटिस करें यहाँ पर एक मैसेज मिल रहा है एंटर ए नंबर। इसका मतलब आपको पता चल गया कि अब मुझे एक नंबर डालना है और नंबर डालने के बाद फर्दर आप उसको प्रयोग कर सकते हैं। अब अगर आप x को यहाँ पे डिस्प्ले करें तो आप नोटिस करें यहाँ पर ये 12 डिस्प्ले कर रहा है, अर्थात इसका जो टाइप है, हम टाइप मेथड के द्वारा इसे चेक कर सकते हैं। क्या बता रहा है आपको? एक स्ट्रिंग बता रहा है। तो इसका मतलब यदि आप यहाँ पर x plus twelve करेंगे तो एरर शो कर देगा, क्योंकि इंटीजर के साथ आप नंबर को ऐड नहीं कर सकते। इसीलिए हमने डिस्कस किया कि यदि आप इसे नंबर के रूप में या कोई भी वैल्यू जो आप input कर रहे हैं वो नंबर के रूप में चाहते हैं तो आप उसके या उस input मेथड को पूरा इंट मेथड या इंट फंक्शन के अंदर लिख देते हैं। अब यदि आप इसे रन करें और नोटिस करें, आपको एक मैसेज मिला एंटर ए नंबर, मैंने डाला 12। अब अगर आप x को प्रिंट करें तो देखिए यहाँ पर ये 12 दिखा रहा है। आप चेक कर सकते हैं इसका टाइप, और अगर आप एंटर करें तो देखिए ये आपको इंटीजर शो कर रहा है। इसका मतलब अब, अब यदि आप x plus twelve करें तो आपको ये आंसर 24 देगा। आई होप आपको ये input समझ में आया होगा। इसी तरह से आप चाहें तो यहाँ पर फ्लोट भी ले सकते हैं। मैं फिर से इसे रन करता हूं। आप देखें इस बार यदि हम डालते हैं 12 और अगर आप x दिखाएं तो 12.0 आपको दिखा रहा है, जो कि एक रियल नंबर या फ्लोट वैल्यू है। तो ये तो बात हुई हमारे input फंक्शन की, किस तरह से हम input करते हैं। input के बाद अगला हमारा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है Python का, output हम कैसे करते हैं। तो हमने पहले भी देखा कि output करने के लिए हमने यहां पर यह गलत लिखा है, हम इस्तेमाल करते हैं प्रिंट मेथड का। यह भी एक बिल्ट इन फंक्शन होता है। प्रिंट जब आप प्रयोग करते हैं तो ऑटोमेटिकली जो भी output होता है उसे ये अगेन स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देता है। मतलब जो भी आपकी स्क्रीन में डिस्प्ले हो रहा है वो आइडियली एक स्ट्रिंग के फॉर्म में प्रिंट डिस्प्ले करता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जब आप input सॉरी output का प्रयोग करते हैं। लेकिन प्रिंट मेथड में एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप प्रिंट मेथड के अंदर कोई न्यूमेरिक एक्सप्रेशन या कोई इक्वेशन पास कर देते हैं तो पहले वो उसे इवेल्युएट करता है, उसे सॉल्व करता है, उसके बाद जो रिजल्ट आता है उसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके आंसर को डिस्प्ले करता है। आई होप आपको ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा। तो चलिए अब थोड़ा सा प्रिंट को भी हम समझ लेते हैं। मैं वापस से अपनी Python शेल पे आ चुका हूं। अभी हमने देखा हमने यहाँ पर एक वैल्यू को input किया, वापस से इसे हमें डिस्प्ले करना है तो हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे प्रिंट एक्स का। अब यदि आप इसे रन करें तो देखिए ये प्रिंट के द्वारा ये x जो है, मैं पहले यहाँ पे input करूं 12.0, तो आप नोटिस करेंगे यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है 12.0। हो सकता है आपको कंफ्यूजन हो तो इसे बेटर करने के लिए हम इसके आगे एक मैसेज दे देते हैं द नंबर इज, एंड इसके बाद इसे कॉमा से सेपरेट कर देते हैं। तो ये एक मैसेज हो गया जिसको हमने x के साथ, मतलब x वेरिएबल की वैल्यू के साथ डिस्प्ले करने के लिए जोड़ दिया। सेपरेट करने के लिए हमने यहाँ पे कॉमा लगाया।
अब इसके बाद यदि आप इसे रन करें तो आप देखेंगे, मैं फिर से एक नंबर डालता हूं 34, तो अब आपको ये दिखा रहा है द नंबर इज 34.0। ये स्लैश मेरे कीबोर्ड से गलती से दब गया, इसलिए आप इसे अवॉइड करें। तो ये तो बात हुई हमारे प्रिंट मेथड की, बट इसमें जो मेन बात थी वो ये कि ये जो तीसरा पॉइंट आप देख रहे हैं कि अगर प्रिंट मेथड में न्यूमेरिक एक्सप्रेशन दे दिया जाए तो ये कैसे काम करता है, क्योंकि प्रिंट जो होता है वो भी आउटपुट को स्ट्रिंग के फॉर्म में डिस्प्ले करता है। वापस से हम अपने Python शेल पे आते हैं। मैं इस प्रिंट में जाता हूं और अगर आप यहाँ पे लिखते हैं, मैंने पहले x को यहाँ पर डिस्प्ले कर दिया, मैं वापस से x को ले लेता हूं। मैंने दूसरा एक्सप्रेशन डाला 23, माइनस मैंने कर दिया 2, एंड इसके बाद में अगर आप इसे क्लोज कर दें, अब आप रन करें तो देखें ये पहले एक्सप्रेशन, मतलब अगर आप x में 12 डालेंगे तो ये 33 आपको आंसर रिटर्न करेगा। अब हम इसे एक बार रन करके देखते हैं। मैंने यहां पर डाला 12, यहां पर आया द नंबर इज 12, और जो एक्सप्रेशन हमने डाला था उसकी वजह से यहां पर आंसर आया 33.0। क्यों आया? क्योंकि इसने पहले एक्सप्रेशन को सॉल्व किया, जो आउटपुट आया फिर उसने उसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दिया। तो ये तो ओवरऑल बात हो गई हमारे आउटपुट की, लेकिन जब हम प्रिंट मेथड का इस्तेमाल करते हैं और अगर आप कोई भी वैल्यू पास नहीं करते हैं तो इस बात को याद रखिएगा कि वो एक ब्लैंक लाइन को प्रिंट करता है। मैं वापस आपको इसको स्क्रीन पे ले जाके प्रैक्टिकली दिखा देता हूं। अभी देखिए इन दोनों के बीच में हम यहाँ पर ले लें, पहले हम बिना इसके ही इसे एक बार फिर से एग्जीक्यूट करते हैं और आउटपुट को समझने की कोशिश करते हैं। मैंने डाला 23। अब देखिए इन दोनों के बीच में कोई भी गैप आपको नहीं दिख रहा होगा। मैं इसे क्लोज नहीं करता हूं और यहां पर वापस फिर से एक प्रिंट मेथड को लेके बिना किसी आर्ग्यूमेंट के इसे यूज करता हूं। मैं इसे रन करता हूं और अब हम समझते हैं, मैंने फिर से डाला 23। आप नोटिस करेंगे यहां पर एक ब्लैंक लाइन आपको दिखाई दे रही होगी। तो इसका मतलब ये कि प्रिंट में अगर आप कोई भी वैल्यू पास ना करें तो वो आपकी स्क्रीन में एक ब्लैंक लाइन को प्रेजेंट कर देता है। इसके बाद में हम बात करेंगे आउटपुट जब आप Python में यूज करते हैं तो इसके जो सिंटेक्स है, आप नोटिस करें यहां पर तीन आर्ग्यूमेंट्स हैं। पहला है ऑब्जेक्ट, दूसरा है सेपरेटर और तीसरा है एंड। इसे आप इग्नोर करेंगे, it should be actually print method. तो प्रिंट में पहला तो ऑब्जेक्ट, मतलब आप चाहे तो कोई मैसेज ले सकते हैं, कोई वेरिएबल की वैल्यू ले सकते हैं। अगर आपने मल्टीपल ऑब्जेक्ट पास किया तो उनके बीच का सेपरेशन कैसा होगा, बाय डिफॉल्ट स्पेस के द्वारा सेपरेट किया जाता है। और एंड का मतलब है कि अगला जो प्रिंट कमांड यदि आप इस्तेमाल करेंगे तो क्या वो मैसेज को सेम लाइन पे डिस्प्ले करेगा या नेक्स्ट लाइन में, उसके लिए हम एंड का इस्तेमाल करते हैं। मैं इसे प्रैक्टिकली आपको प्रयोग करके बताऊंगा, बट उसके पहले हम थ्योरेटिकली इन तीनों ही पॉइंट्स को समझ लेते हैं। जैसे मैंने आपसे कहा ऑब्जेक्ट मतलब कोई भी मैसेज या वेरिएबल की वैल्यू जो आप डिस्प्ले करना चाहते हैं। अगर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स हैं कॉमा से आप सेपरेट करते हैं।
सेपरेटर मतलब अगर दो ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे x और y की वैल्यू को आप डिस्प्ले कर रहे हैं तो इनके बीच का जो स्पेस है, जो कि डिफॉल्ट सेपरेटर है, क्या आप इसकी जगह कुछ और इस्तेमाल करना चाहते हैं एज एन सेपरेटर, तो वो आप कर सकते हैं। और एंड का मतलब अगर आप दो प्रिंट का इस्तेमाल करते हैं तो क्या बाय डिफॉल्ट जो प्रिंट होता है, पहला मैसेज पहली लाइन में, दूसरा प्रिंट दूसरी लाइन में करता है। अगर आपको सेम लाइन में चाहिए या इनके बीच और कोई कॉम्बिनेशन करना है तो उसके लिए हम एंड आर्ग्यूमेंट का इस्तेमाल करते हैं। आइए इसे अब हम प्रैक्टिकली एग्जीक्यूट करके देखते हैं। मैं फिर से आइडियली ओपन कर लेता हूं सो that हम डायरेक्टली प्रिंट को एग्जीक्यूट करके समझें। अब देखिए, जैसे मैंने लिया प्रिंट कमांड, अगर आप यहां पे लिखते हैं हेलो, फिर आपने कॉमा लगाया और यहां पे डाला हाउ. अभी आप नोटिस करेंगे प्रिंट को एग्जीक्यूट करिए तो हेलो और हाउ के बीच में सेपरेटर जो है वो स्पेस दिख रहा है, ये डिफॉल्ट है। लेकिन अगर आपको कोई और सेपरेटर चाहिए तो आप यहां पर सेपरेटर आर्ग्यूमेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैंने लिया एसईपी इक्वल टू, मैंने इन्वर्टेड कॉमा में सपोज that तीन डैशेस डाल दिए। अब अगर आप इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो आप नोटिस करेंगे यहां पर इनके बीच का जो सेपरेशन है वो अब तीन डैशेस से हो रहा है। अगर मैं यहां पर तीन चार आर्ग्यूमेंट और पास कर दूं, जैसे कि मैंने लिया प्रिंट हेलो how and इसके बाद में मैंने लिखा आर यू. अब देखिए अगर आप फिर से इसे एग्जीक्यूट करें तो आप सेपरेटर समझ सकते हैं कि यहां पर तीन डैशेस आ रहे हैं क्योंकि हमने इस मेंशन किया है सेपरेटर को। तो ये हुआ मेरा सेपरेटर आर्ग्यूमेंट। इसके बाद में बात आती है एंड की, तो इसके लिए हम जो प्रोग्राम बनाया था उसे स्क्रीन पे डिस्प्ले करते हैं। ये रहा मेरा प्रोग्राम। देखिए अभी जब आप इसे एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो देखिए एंटर और नंबर 23 किया, द नंबर इज 23.0, फिर यहाँ पर एक ब्लैंक लाइन और उसके बाद ये 44 आ रहा है। मैं इस ब्लैंक लाइन को यहाँ से रिमूव करके 44 को सेम यहाँ पर डिस्प्ले करना चाहता हूँ। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, सपोज that मैं इस प्रिंट को यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पर x के बाद में मैं लिखता हूँ end equal to, suppose that मुझे कोई भी गैप नहीं चाहिए, तो आप एंड इक्वल टू सिर्फ सिंगल कोटेशन मार्क को लगा के छोड़ दीजिए। अब अगर आप इसे रन करेंगे, आप नोटिस करेंगे, मैं इसे रन करके दिखाऊं, 23 दिखाया 0.0, फिर 44.0 आउटपुट, और दोनों के बीच में कोई भी गैप नहीं है, दोनों सेम लाइन पे आ रहे हैं। लेकिन अगर मैं यहां पर स्पेस में या दो स्पेसेस दे दूं, इसके बाद अगर आप ध्यान से देखें, इस प्रोग्राम को रन करते हैं, मैंने डाला 12, अब देखिए यहां पर क्या दिखा रहा है, द नंबर इज 12.0, फिर यहां पर देखिए स्पेस आपको कितना मिल रहा है, दो स्पेसेस आपको दिखाई दे रहे हैं। So this is how we can understand कि कैसे हम अलग-अलग तरीकों से प्रिंट कमांड को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इसकी बेसिस पे एक फाइनल प्रोग्राम हम लिख के समझते हैं। सपोज दैट एक हम प्रोग्राम बनाते हैं, मैंने यहां पर कमेंट लिया program to accept and display numbers, तो जैसे मैंने आपसे कहा, सबसे पहले आप वेरिएबल लेते हैं x, आपने लगाया इक्वल टू, चूंकि हमें नंबर input करना है इसलिए हम लिखेंगे इंट मेथड, क्योंकि हमको input मेथड से जो रिटर्न हो रही है वैल्यू उसे इंटीजर में कन्वर्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आप जो भी मैसेज देना चाहते हैं वो दे सकते हैं, enter a number, bracket close करेंगे। अब जो भी x में input आया उसे डिस्प्ले करने के लिए हम यहाँ पर प्रिंट कमांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम यहाँ पे मैसेज दे सकते हैं the number you entered is. इसके बाद में मैसेज क्लोज करने के बाद वेरिएबल की वैल्यू को हम बिना इन्वर्टेड कॉमा के लिखेंगे और ये मेरा प्रोग्राम रेडी हो गया। So this is how we can understand input and output in Python. अब इसकी बेसिस पे हम एक और प्रोग्राम बनाते हैं एडिशन ऑफ टू नंबर्स, जिसको समझने की कोशिश करते हैं कि आइडियली हम प्रोग्राम कैसे बनाते हैं। तो एडिशन ऑफ टू नंबर का हम यहाँ पे प्रोग्राम देख रहे हैं। ऑब्वियसली इसके लिए हमें सबसे पहले दो नंबर्स input करने होंगे। सो मैं यहाँ पर एक वेरिएबल लेता हूँ x, जिसमें कि मैं input फंक्शन का इस्तेमाल कर लेता हूँ और उसे इंटीजर में कन्वर्ट भी कर देता हूँ। इसके बाद यही कोड मैं y के लिए करूंगा, enter second number. So again मैं लिखता हूं इंट देन input और इसके message enter second number. And इसके बाद जो x और y की वैल्यू है इन दोनों को हम यहाँ पे ऐड करेंगे और जो output आएगा उसे हम स्टोर करेंगे z में। तो हमारा जो output z का है उसे अब हम स्क्रीन में डिस्प्ले करेंगे। उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे प्रिंट और हमने यहाँ पे लिखा टोटल इक्वल टू कॉमा डाल के z, और इस तरह से हमारा एडिशन ऑफ टू नंबर्स का प्रोग्राम भी रेडी हो जाएगा। और इस तरीके से हम अब इस एग्जाम्पल से ये भी समझ सकते हैं कि कैसे हम input और प्रिंट मेथड का इस्तेमाल करते हैं Python प्रोग्रामिंग में वैल्यूज input के लिए या output डिस्प्ले करने के लिए। सो नाउ आई होप कि input और output का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा Python में। इसके बाद में अब हम डिस्कस करेंगे डेटा टाइप को, बट आज के सेशन में यहीं तक। अगले सेशन में डेटा टाइप की चर्चा हम जारी रखेंगे। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बिकॉज Computer Science की बेस्ट क्लास के लिए आप बेस्ट प्लेस में हैं, that is Computer Science with Sanjay, जो मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है। बाकी की जानकारी के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करें। Bye bye and take care.